हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक, फ्रेंड्स आज के लेशन में हम लोग बात करेंगे क्ले मिनारेल्स के बारे में, दोस्तों बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज की लेशन को फ्रेंड्स, जैसे की कोई ग्रेवल और सैंड में प्रेजन रहता है रॉक मिनारेल्स, जैसे की क्वार्ज, फेल्ड्स, पर माइका, एटसेटरा, ठिक उसी तरीके से किसी क्ले पार्टिकल में भी आपका प्रेजन रहता है क्ले मिनारेल्स दोस्तो इंपोर्टेंट क्ले मिनरल से देखिए केयोलिनाइट, इलाइट और बॉन वरोनलाइट तो दोस्तो एक-एक के बारे में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे फ्रेंड्स पहला जो मिनरल है वो है आपका केयोलिनाइट दोस्तो देखिए इसमे एक गिपसाइट सीट जिसको मैंने ब्लू कलर में सो किया है और दूसरा है आपका सिलिकॉन सीट इसको मैंने रेड कलर में दिखा है एक गिपसाइट सीट और एक सिलिकॉन सीट मिलके आपका बनता है केोलिनाइट मिनरल अब दोस्तो इसके अंदर दे single seat of give side they are held by very strong hydrogen bond अब दोस्तों देखिए इसके अंदर जो bond होता है वो था है आपका hydrogen bond और ये बहुत ही strong होता है तो इसके बज़े से water easily इसके अंदर enter नहीं कर पाता है water cannot easily enter between the structure और इसके बज़े से swelling and activity of the mineral is least इसके अंदर water easily enter नहीं कर पाता है जो soil होता है वो आपका stable होता है और इसका activity भी कम होता है तो इसका example है देखिए China clay जिसको हम लोग चीना मिट्टी भी बोलते हैं अब बात करते हैं इलाइट के बारे में इसके middle में देखिए गिप साइट सीट और दो साइट है silicon सीट और इसके देखिए जो length है आपका 9.6 angstrom अब देखिए इसके अंदर जो bond रहता है potassium bond और ये medium swelling and shrinkage सो करता है तो दोस्तो ये आपका हो गया इलाइट अब दोस्तो जो last mineral है ये है आपका montmorillonite दोस्तो montmorillonite में भी same है इसमें देखिए middle में है गिप साइट blue color में और दो साइट है आपका silicon seat अब दोस्तो इसके अंदर जो देखिए bond है वो है आपका water bond water bond जो होता है सबसे loose होता है और इसके बज़े से easily इसमें swelling and shrinkage होता है और इसके बज़े से swelling और shrinkage के बज़े से volume बहुत ज़्यादा change होता है और जो मित्ती है वो बहुत ही unstable है किसी भी structure बनाने के लिए exhibit large swelling and large shrinkage highest percentage is present in bentonite followed by black cotton soil जो black cotton soil है इसमें इस तरीके की mineral present होता है friends last में मैंने दिखाया है swelling की increasing order पहले आपका kaolinite kaolinite से ज़्यादा swelling होता है illite में और illite से भी ज़्यादा swelling होता है mont borello night में so दोस्तों यह था clay minerals के बारे में hope you understand if you understand then please like this video share with your friends and please subscribe my channel